हाय एवरीवन, मेरा नाम ऋचा जैन है। Welcome back to my channel Kids Developmental activities. तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है self feeding, कि हम बच्चे को अपने आप खाना कैसे सिखाएं। ये हर मदर का एक कंसर्न रहता है आ, कि मेरा बच्चा अपने आप खाना सीख जाए तो मैं भी इंडिपेंडेंट हो जाऊंगी, वो भी इंडिपेंडेंट हो जाएगा। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट स्टेप रहता है बच्चों की डेवलपमेंट में। और जैसा कि अभी हम school readiness पे सीरीज़ कर रहे हैं, तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्टर रहता है school readiness के लिए भी, क्योंकि मदर्स नहीं होती हैं school में। अब मदर का सबसे बड़ा कंसर्न रहता है कि मेरा बच्चा school में मैं टिफ़िन तो दे दूँगी बट वो खाएगा नहीं उसको, तो मतलब as a mother I will be very concern कि मेरा बच्चा खाकर नहीं आ रहा है, उसको इश्यूज आ रहे हैं। तो ये वीडियो आज पूरा उसी पे डेडिकेटेड है। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। देखिए, self feeding, खुद से खाना खाना, जब बच्चे स्टार्ट करते हैं तो तीन चीज़ें इससे डेवलप होती हैं बच्चे की। वन इज़ इंडिपेंडेंट स्किल्स, कि बच्चा इंडिपेंडेंट होना स्टार्ट हो जाता है, आ, वो अपने आप से खाना खा रहा है तो एटलीस्ट अगर वो हंग्री है तो वो अपने आप खाना खा रहा है, इंडिपेंडेंसी आ रही है। The second thing is fine motor skills, क्योंकि बच्चे की देखिए वो पिक करेगा, ऐसे पिक करेगा, ऐसे पिक करेगा, तो वो फाइन मसल्स का यूज़ करेगा, उसकी ग्रिप अच्छी आएगी, फाइन मसल्स इंप्रूव होगी। वो बनाना पकड़ रहा है मान लीजिए, उसने उसको ऐसे मैश किया, ठीक है, this is fine motor activity. कोई चीज़ को ऐसे गाजर दिया आपने, गाजर को ऐसे तोड़ा, तो this is fine motor activity. तो उससे उसकी fine motor activity, fine motor skills भी इम्प्रूव हो रही हैं। The third thing is food awareness. जब बच्चा खुद खाना स्टार्ट करता है, उसको उसका टच ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है, फ्रेगरेंस, उसका टेस्ट, उसका टेक्सचर, हर चीज़ उसको अवेयरनेस आती है कि ओके दिस इज़ लिक्विड, अगर मैं इसको ऐसे करूँगा तो ये गिर जाएगा, इसको मैं हैंड से उठा सकता हूँ, इसको मेरे को थोड़ा सा हैवीनेस है, तो वो सब चीज़ें वो एक्सप्लोर करता है। तो self feeding is very important बच्चे को ये सारी चीज़ें समझाने के लिए ऑन देयर ऑन, ठीक है। अब बात आती है self feeding बच्चा स्टार्ट कब करता है? By the age of 18 month, डेढ़ साल के बच्चे को हम लोग फिंगर फूड कब से self feeding किससे स्टार्ट होती है? फिंगर फूड से, कि बनाना दिया, बनाना आपने उसको दिया, बनाना वो खा रहा है, आपने उसको चिप्स, होममेड चिप्स दे दिए, उसने अपना उठाया और खा लिया, गाजर दी, गाजर उसने खा लिया, मटर दिए, मटर खा लिए, कोई भी crunchy solid, semi solid, solid food उसको दिया और वो खा रहा है, उठा कर खा रहा है। स्पून का यूज़ अभी बच्चा नहीं कर रहा है। <coughs> Sorry, by the age of two, two point six बच्चा स्पून होल्डिंग अच्छे से सीख जाता है। अगर मैं एक नॉर्मल पैटर्न की बात करूँ।
तो उसको स्पून होल्डिंग आ जाएगी, स्पून लेगा, आधा खाएगा, आधा गिराएगा। बट what happen, क्योंकि हमारे बच्चे delayed milestone पे हैं, अगर बच्चे delayed milestone पे हैं या कोई इश्यूज़ हैं तो वो इस हो सकता है ये जो मैंने टाइमलाइन बताई है इस पे वो अप्रोप्रिएटली वर्क ना करें, तो हमें उनको हेल्प आउट करना पड़ता है। देखिए स्पून होल्डिंग में आ, दो तीन चीज़ें चाहिए। वन is spoon holding, कि बच्चा स्पून कैसे पकड़ रहा है, आ, क्या उसकी ग्रिप है, क्या वो उसको होल्ड कर पा रहा है। The second thing is eye and hand coordination, क्या वो स्पून डायरेक्टली माउथ में लेकर जा पा रहा है, आई एंड हैंड कोऑर्डिनेशन चाहिए, या फिर वो स्पून यहाँ आ रही है, यहाँ आ रही है, उसको यही नहीं पता है कि where I have to put the spoon, वो कोऑर्डिनेशन नहीं है लिम्स का। The third thing is interest, क्या उसका खाने में इंटरेस्ट है। तो ये तीन चीज़ें बच्चों की self feeding में इम्पॉर्टेंट रहती है। तो सबसे पहली चीज़ है इंटरेस्ट। अब सपोज़ कीजिए हमारे बच्चे पिकी पिकी ईटर्स हैं, तो वो खाना ही नहीं चाहते हैं, उनको वो चीज़ ही नहीं पसंद है, तो वो स्पून क्या हैंड से आप उसको फोर्स फीड भी नहीं कर पाएंगे, वो मुंह ही नहीं खोलेंगे। तो सबसे पहले इंटरेस्ट होना ज़रूरी है बच्चे का। आप उसको जब भी self feeding मोटिवेट करें, उनकी इंटरेस्ट की आइटम से स्टार्ट कीजिए। Like if your kid loves banana और आप उसको एप्पल प्रेजेंट कर रहे हैं, एप्पल उसको नहीं पसंद है तो वो नहीं उठाएंगे और नहीं खाएंगे। Give him banana instead. Interest के लिए दूसरी चीज़ रहती है, हर मदर को ये पता होता है कि अब मेरा बच्चा बहुत ज़्यादा भूखा है, उसको बहुत ज़्यादा भूख लगी है और मैं उसको अगर कोई भी चीज़ प्रेजेंट करूँगी he will eat. तो उस टाइम पे हमें क्या करना है, जब बच्चा हंग्री है, आपने उसको मील प्रेजेंट किया और आप वहाँ से उसको देकर गायब हो जाइए, ठीक है। What will happen, they will cry कि मुझे खाना है, मुझे खाना है, और you keep calming him, singing okay mama is coming, I am coming, you eat, let's see if they eat it, okay. तो मोस्ट मतलब आप जब फिंगर सॉरी जब आप उसकी फाइन मोटर एक्टिविटीज़ पे वर्क कर रहे होंगे और सारी चीज़ों पे वर्क कर रहे होंगे, they will try because they are very hungry. तो ऐसे करते करते उनकी स्पून होल्डिंग भी आ जाएगी। तो वन is interest. Interest कैसे कि इंटरेस्ट की चीज़ें देनी है, बहुत ज़्यादा हंग्री हो तो सेल्फ फीड को प्रमोट करना है, ठीक है। दूसरा चीज़ मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि बच्चे की फाइन मोटर ग्रिप बहुत ज़रूरी है स्पून होल्डिंग के लिए। तो अगर बच्चे का फाइन मोटर अच्छा नहीं है तो हमें फाइन मोटर स्किल्स एक्टिविटीज़ करानी है जिससे उनकी ग्रिपिंग अच्छी हो। कलर सॉर्टिंग हो गया, थ्रेडिंग हो गया, कटिंग, क्लिपिंग, जो पेपर क्लिप्स होती हैं ना, चिमटियाँ कपड़े सुखाने वाली, उससे उसको वो लगवा दिया वायर पे या किसी पेपर पे, किसी कार्डबोर्ड पे, वो बहुत अच्छी एक्टिविटी रहती है।
फाइन मोटर एक्टिविटी बहुत सारी मैंने अपने चैनल पे शेयर की हुई हैं, आप वो उससे करा सकते हैं जिससे उसकी फाइन मसल्स इम्प्रूव हो, ठीक है। तो जब उसकी फाइन मसल्स इम्प्रूव होंगी तो फिंगर, स्पून होल्डिंग भी आ जाएगी, तो स्पून होल्डिंग आएगी तो they will also try it, ठीक है। The third thing is eye and hand coordination, कि जहाँ उनको माउथ में डालना है क्या वो डाल पा रहे हैं, वो हैंड एंड आई कोऑर्डिनेशन है उनका। तो हैंड एंड आई कोऑर्डिनेशन अगर वो नहीं है, वो इधर आ रहा है, इधर आ रहा है, इधर जा रहा है, तो that means they need proprioceptive input, कि उनको प्रोप्रियोसेप्टिव इनपुट की रिक्वायरमेंट है जिसकी वजह से उनको लिम्स का कोऑर्डिनेशन आए। पहली चीज़ आई एंड हैंड कोऑर्डिनेशन की हम डिफरेंट एक्टिविटीज़ करा सकते हैं, जिससे उनका वही थ्रेडिंग, बीडिंग, यही सारी एक्टिविटीज़ जो है आई एंड हैंड कोऑर्डिनेशन में भी चलती हैं, क्योंकि उनको देखना है कि थ्रेड में किस तरह से डालना है, तो वो eye and hand coordination improve होगा। तो प्रोप्रियोसेप्टिव एक्टिविटीज़ हमें करानी है, अगर लिम्स का कोऑर्डिनेशन नहीं है तो, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी जो प्रोप्रियोसेप्टिव एक्टिविटीज़ हैं। तो ये तीन चीज़ें अभी हमने कवर करी कि स्पून होल्डिंग के लिए, खाना खाने के लिए हमें किन तीन चीज़ों पे काम करना है। अब कुछ आइडियाज़ आपके साथ शेयर कर रही हूँ self feeding को प्रमोट करने के लिए। सबसे पहले आपने क्या करना है, बच्चे के साथ बैठ के खाना खाना है ताकि वो आपको ऑब्जर्व करे कि मम्मा स्पून लेकर खा रही है। Make it a family time, meal time, family time, कि आपने उसको फैमिली के बीच में बैठ के खिलाया ताकि उस वो देखे कि हाँ सब अपने आप खाना खा रहे हैं। ट्राई कि उस जब फैमिली टाइम हो कभी बच्चे भी इंक्लूड कीजिए उसमें ताकि वो दूसरे बच्चों को देख के सीखे और आप उसको ऑब्जर्व करने में, ऑब्जर्व करवाने में हेल्प आउट कर पाएँ। The second thing is visuals. हम लोग उसको विजुअल्स के थ्रू, पिक्चर्स, क्योंकि asd की बात करूं तो उसमें क्या होता है, बच्चे विजुअल्स से बहुत जल्दी लर्न करते हैं, they are visual seekers. तो उनको आप डिफरेंट डिफरेंट विजुअल्स दे सकते हैं। Okay, step one spoon, step two spoon hold किया, स्टेप थ्री उसको फूड में डाला, स्टेप फोर माउथ में लिया। Simple, this is the sequencing activity. उसको विजुअल्स शो किए, उसको सोशल स्टोरीज शेयर की, उसको प्रिटेंड प्ले कराया, तो उसको एक माइंड में कॉन्सेप्ट हो क्लियर आएगा कि ये ऐसा खुद खाना खाना है। तो इस तरह से हमने self feeding प्रमोट किया। अब जो नेक्स्ट चीज़ आती है, हम लोग स्पून होल्डिंग इम्प्रूव करने के लिए आ, जैसे कुछ एक एक्टिविटीज़ करवा सकते हैं उससे।
सो, इस तरह की एक्टिविटीज़ हम लोग प्रमोट कर सकते हैं। स्पून से कोई भी चीज़ को ट्रांसफ़र करने को कह सकते हैं। इससे स्पून होल्डिंग का कॉन्सेप्ट समझ में आएगा बच्चे को कि स्पून सही से होल्ड कैसे करनी है ताकि कम से कम वो मेस क्रिएट करे। साथ ही साथ फ्री टाइम में जब आप कुछ काम कर रहे हैं तो बच्चे को कोई भी स्नैक दे सकते हैं, मखाने, मुरमुरे, आ, कोई भी नमकीन जो बच्चे को पसंद हो, ड्राई आइटम, और वो उसको खाने के लिए दे सकते हैं। तो उससे भी स्पून होल्डिंग काफ़ी इम्प्रूव होती है।
तो इस तरह से हमने अपने बच्चों को self feeding सिखाया।
अब क्वेश्चन एक और आता है कि बच्चा अपने आप घर पे खा लेता है, बट what happens जब वो school में जाते हैं, they don't open their lunch boxes also. तो वहाँ पर हमें इश्यूज आते हैं, बीइंग अ मदर हम लोग बहुत परेशान हो जाते हैं कि school में बच्चा जा रहा है, वो खा नहीं रहा है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे।
इस एक्टिविटी में मैंने सेम लंच बॉक्स लिया है ताकि मैं बच्चे को उसको ओपन एंड क्लोज़ करना सिखा पाऊँ, ताकि उसको school में जाके अनईजी फील ना हो, अनकंफर्टेबल फील ना हो और वो अपने लंच बॉक्स को इजीली टैकल कर पाए। This is an great imitation activity जिसमें हम बच्चे को इमिटेशन भी सिखा रहे हैं एंड uh, school के लिए रेडी कर रहे हैं कि लंच बॉक्स इस तरह से ओपन करना है, इस तरह से क्लोज़ करना है और बच्चे को self feeding in the school के लिए हम लोग रेडी कर रहे हैं।
तो इस तरह से इस एक्टिविटी के थ्रू हमने उसको घर पे प्रैक्टिस कराया कि आपको अपना लंच बॉक्स इस तरह से ओपन क्लोज करना है सो that उसको दिक्कत ना आए। द नेक्स्ट थिंग, आपने जो school में मेड है, टीचर है, उसको स्पेशली इंस्ट्रक्ट करके रखना है, मैम प्लीज़ कंटिन्यूसली उसको वर्बल प्रॉम्प्ट देते रहिए कि ईट योर फूड, अपना खाना खाइए। तो कुछ दिन मैम प्लीज़ आप कीजिए, अदरवाइज़ वो नहीं खाता है। तो क्या होता है, वो आउटर वर्बल प्रॉम्प्ट के साथ भी हम लोग बच्चे को मोटिवेट करते हैं self feeding के लिए इन school. तो इस तरह से हम बच्चों को self feeding घर पे और school में सिखा सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इससे आप, अ, यूज़फुल रहेगा आपके लिए। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.